दोस्तों ये फर्टिलाइजर्स मैं त्यार कर रही हूँ अपने गुडल के पौधे के लिए इन फर्टिलाइजर्स को डालने के बाद ही आपको अपने गुडल के पौधे में काफी फरक नजर आएगा अगर आपके गुडल के जो पौधा है उसके पत्ते पीले होकर गिर जाते हैं या फिर कलियां भी पीली होकर जड़ जाती है और उसके इलावा आपका जो गुडल का पौधा है उस पर फूल नहीं आते है तो इन फर्टिलाइजर्स को डालने के बाद ही आपको पता चल जाएगा कि कितने फाइदे हैं इन फर्टिलाइजर्स के आपका गुडल का पौधा जादा क्वांटिटी में फूलों को प्रड्यूस करना शुरू कर देगा और उसकी कलियां भी कभी नहीं जड़ेंगी आप ये जो मेरा गुडल का पौधा देख रहे हैं इसे मैंने 10-15 दिन पहले ही नर्सी से लाकर रीपॉर्ट किया है और जब मैंने इस पौधे को रीपॉर्ट किया था तब मैंने इसमें गुडल की खाद और सूखे हुए पत्तों को मिलाया था पर आप देख सकते हैं इसके पत्तों में काफी पीला पन है और इसके पीले पन को दूर करने के लिए मुझे इसमें थोड़े और फर्टिलाइजर्स को एड़ करना पड़ेगा क्योंकि गुड़ल का पौधा जो होता है सिरफ गोबर की खाद से ही इसे सारे न्यूट्रियंट्स नहीं मिलते हैं हमें अपने गुड़ल के पौधों में थोड़े और न्यूट्रियंट्स भी डालने पड़ते हैं तबी जो हमारे गुड़ल के पौधे की न्यूट्रियंट्स की कमी है वो पूरी हो पाती है क्योंकि गुड़ल का पौधा एक हैवी फीडर प्लांट होता है यानि इसे जादा मात्रा में खाना चाहिए होता है जादा फूलों को प्रेड्यूस करने के लिए तो जितनी एनरजी हम अपने पौधे में डालते हैं उतने ही जादा फूल हमारे पौधे में आते हैं अगर हम कोई भी fertilizer अपने फूलों वाले पौधों में नहीं डालते हैं, तो हमारे जो फूलों वाले पौधे होते हैं, वो कभी भी फूलों को produce नहीं करते हैं, अगर फूल उन में आते भी हैं, तो वो बहुत ही छोटे size की आते हैं, और बहुत ही थोड़ी मातरा में आते हैं इसलिए जादा फूलों को लेने के लिए हमें अपने पौधों में फर्टिलाइजर डालना बहुत ही जरूरी रहता है तो चली फ्रेंड्स देखते हैं हम कौन से फर्टिलाइजर अपने गुढ़ल के पौधे में डालने वाले हैं तो यहाँ पर मैंने वन फोट स्पून एपसम सॉल्ट का लिया है इसे मैं आधे लीटर पानी में डिजॉल्व कर रही हूँ एपसम सॉल्ट डानने से हमारे पौधों में जो क्लोरोफिल होता है वो जादा मातरा में बनने लग जाता है जब क्लोरोफिल जादा बनता है तो हमारे पौधों के जो पत्ते होते हैं वो हरे भरे रहते हैं और काफी बड़े साइस के हो जाते हैं और उसके इलावा मैंने यहां पर लिया है वन फोर्ट स्पून पोटाश। पोटाश जो होता है हमारे गुड़ल के पौधे की जड़ों को मजबूत बनाता है और जादा कौंटिटी में फूलों को प्रड्यूस करता है। इन दोनों फर्टिलाईजर्स को अगर आप महीने में एक बार अपने पौधे में डालते हैं तो आपका पौधा जादा कौंटिटी में फूलों को प्रड्यूस कर पाता है। पर chemical fertilizers डालने के साथ साथ मैं अपने गुडल के पौधे में कुछ organic fertilizers भी डालूँगी क्योंकि जब भी मैं अपने पौधों को fertilize करती हूँ तो मैं कुछ chemical fertilizer और कुछ organic fertilizers को ही मिला कर fertilize करती हूँ क्योंकि और्गैनिक फर्टिलाइजर्स हमारे पौधों की जो मिट्टी होती है उसकी उपजाओ शक्ती को बना कर रखते हैं तो फर्टिलाइजर्स पौधे में डालने से पहले हम अपने पौधे की अच्छे से गुड़ाई कर लेंगे पर गुड़ल के पौधे की गुड़ाई हमें कभी भी जादा गहरी नहीं करनी होती है क्योंकि ऐसे इसकी फाइबरस रूट्स तूट जाती है जिससे हमारे गुड़ल के पौधे की ग्रोथ काफी स्लो हो जाती है इसलिए आपने हलकी हलकी गुडल के पौधे की गुडाई करनी है और उसके साथ मैंने यहाँ पर कुछ और्गैनिक फर्टिलाइजर डालूगी इसके लिए मैंने लिया है यहाँ पर एक चमच नीम केक फर्टिलाइजर नीम के एक fertilizer जब हम अपने पौधे में डालते हैं तो हमारा पौधा काफी तरह की बिमारियों से बचा रहता है और फंगर से भी बचा रहता है और उसके इलावा मैंने यहाँ पर लिया है एक चमच बोन मील fertilizer ये भी एक organic fertilizer है इसका इस्तेमाल हमने सिरफ दो महीने में एक बार ही करना है क्योंकि इसमें phosphorus की जो quantity है वो थोड़ी जादा होती है और हमारे गुडल के पौधे को phosphorus थोड़ा कम चाहिए होता है और ये थोड़ा slow release fertilizer भी होता है इसलिए हम इसे दो महीने में एक बार ही डालेंगे इन दोनों fertilizer को डालने के बाद हमेसे मिट्टी में अच्छे से मिला लेंगे और नीम केक fertilizer को तो आप महीने में एक बार अपने पौधे में डाल सकते हैं और उसके इलावा आप एक या दो मुठी वर्मी पौस्ट की भी इसमें डाल सकते हैं पर मैंने हाल ही में अपना पौधा लगाया है और मैंने लगाते समय इसमें गोबर की खार डाली थी इसलिए अभी मैं इसमें वर्मी कमपोस्ट नहीं डाल रही हूं और उसके साथ साथ जो हमने potash और Epsom salt को dissolve किया है उसे भी हम अपने पौधे में डाल देंगे और ये जो मैंने मात्रा ली है एपसम सॉल्ट और पटाश की ये मैंने अपने 8 इंच के गमले के लिए ली है और आपने उतनी कौंटिटी ही गमले में डालनी है जितना आपका गमला अच्छे से एबसॉब कर पाए यानि ये फर्टिलाइजर्स का ज जो हमारे पौधे में मेगनीशम की कमी को दूर करता है जब पौधे में मेगनीशम की कमी आ जाती है तब भी हमारे पौधे के जो पत्ते हैं वो पीले रहना शुरू हो जाते हैं अगर आप महीने में एक बार 1 फोट स्पून एपसम सॉल्ट को एक लिटर पानी में डिजॉ करके अपने पोधे पर उसकी स्प्रे करते हैं तो हमारा जो पोधा है उसे अच्छे से एब्जॉब कर पाता है और हमारे पोधे के जो पत्ते हैं वो भी पीले नहीं होते है, पर दोस्तों फरटिलाइजर्स डालने के साथ साथ हमें गुढ़ल के पोधे में कुछ और बातों क भी ध्यान देना होता है तबी हमारा गुडल का पौधा इन फर्टिलाइजर्स को अच्छे से एब्सॉब कर पाता है सबसे पहले तो आपने अपने गुडल के पौधे को किसी भी शेडी एरिया में नहीं रखना है आपने अपने पौधे को उसी जगा पर रखना है जहां पर आपके गुडल के पौधे को 5-6 घंटे की धूप मिलती हो धूप में अगर आपका पौधा रहेगा तब ही वो जादा क्वांटिटी में फूलों को प्रेड्यूस कर पाएगा और जितने भी हमने फर्टिलाइजर अपने पौधों में डाले होंगे वो हमारा गुडल का पौधा उन्हें अच्छे से एब्जॉप कर पाएगा और दूसरी चीज जिसका आपने ध्यान देना है वो है आपने इसमें पानी का भौध ध्यान देना है वैसे तो हमारा गुडल का पौधा मौश्यर को पसंद करता है पर पानी गुडल के पौधे में आपने उतना ही देना है जितना हमारा पौधा अच्छे से एब्जॉप कर पाए यानि पानी का हमने गमले के नीचे से निकलने का इंतजार नहीं करना है क्योंकि ऐसे में हमने जितने भी फर्टिलाइजर्स अपने पौधे में डाले होंगे वो भी सभी पानी के साथ निकल जाएंगे और आपने पानी तभी देना है जब मिट्टी थोड़ी सी सूख जाए क्योंकि अब सर्दियों का मौसम आ रहा है इसलिए आपने जादा नमी पौधे में बना कर पानी नहीं डालना है गर्मी में तो हम नमी देखकर पौधे में पानी डाल देते थे पर सर्दियों में हमने मिट्टी का सूखने का इंतिजार करना है और उसके साथ साथ आपने अपने गुड़ल के पौधे में पेस्ट अटेक का भी ध्यान देना है क्योंकि गुड़ल के पौधे पर अकसर मिली बग्स का अटेक होता रहता है उसके लिए आप अपने गुढ़ल के पौधे पर नीम ओयल और लीकुइट सौप इन दोनों को मिलाकर उसकी स्प्रे कर सकते हैं और अगर आपके पास नीम ओयल नहीं है तो आप किसी अच्छे इंसेक्टिसाइड का भी स्प्रे कर सकते हैं और उसके इलावा अगर आप नीम के पत्तों को पानी में उबाल कर भी उसका स्प्रे करते हैं तब भी आपके गुडल के पौधे पर पैस्ट अटेक बहुत कम होता है और इनका स्प्री अगर आप हाफते में एक बार या 15 दिन में एक बार करते हैं तो आपका गुड़ल का पौधा पैस्ट अटेक से बचा रहता है तो दोस्तों इस तरह से अगर आप अपने गुड़ल के पौधे का ध्यान रखते हैं उसमें महीने में एक बार फर्टिलाइजर डालते हैं तो आपके गुडल के बौदे पर बहुत ही बढ़िया फ्लावरिंग होगी तो फ्रेंट्स आज के लिए इतना ही आज का वीडियो आपको कैसा लगा प्लीस कमेंट करके जरूर बताईएगा तक्रश्टा प्लीस कर दो आपके जरूर बताएगा